मध्य प्रदेश में अतिथि शिक्षकों का मुद्दा दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। भोपाल में अतिथि शिक्षकों पर लाठीचार्ज को लेकर सियासत गर्म हो गई है। पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से पूछा कि महाराज आखिर सड़क पर कब उतर रहे हो। दिग्विजय के सवाल से सियासी पारा चढ़ गया है। देखिए खास रिपोर्ट। एमपी में सियासी उबाल, अतिथि शिक्षकों पर बवाल। अतिथि शिक्षकों की लड़ाई शिवराज और महाराज पर आई। दिग्विजय सिंह के ट्वीट से सियासत गरमाई। दिग्गी राजा ने पूछा, वादों का क्या हुआ शिवराज? सड़क पर कब उतरोगे महाराज? Kamalnath सरकार से शुरू हुई अतिथि शिक्षकों की लड़ाई मोहन सरकार में भी जारी है। अतिथि शिक्षकों के लिए सड़क पर उतरने वाले महाराज सिंधिया का बयान एक बार फिर सुर्खियों में बना हुआ है। वजह है राजा साहब का ट्वीट। दरअसल 16 सालों से नियमितीकरण की मांग कर रहे प्रदेश भर के हजारों अतिथि शिक्षक राजधानी भोपाल में मुख्यमंत्री निवास घेरने उतरे तो पुलिस ने लाठीचार्ज और चेतावनी भरे बैनर लगा दिए। अतिथि शिक्षकों का आरोप है कि पुलिस ने लाइट बंद करके लाठीचार्ज किया। इसे लेकर दिग्विजय सिंह के ट्वीट से अब सियासत उबाल मारने लगी है। दिग्विजय सिंह ने केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया को अपना वो बयान याद दिला दिया जिसके चलते उन्होंने कांग्रेस में रहते हुए Kamalnath की सरकार गिरा दी। दिग्विजय सिंह ने शिवराज से पूछा, मामा जी आपके वादों का क्या हुआ? महाराज आप इनके लिए सड़क पर कब उतरेंगे?
जब Kamalnath जी मुख्यमंत्री थे तो कहा था कि नियमित करना चाहिए, ऐसा पत्र लिखा था वर्ग एक, दो और तीन।
नितिन थोड़ा नीचे करना।
ऐसे ही ज्योतिरादित्य सिंधिया जो आज केंद्र में कृषि मंत्री है, उन्होंने कहा मैं सरकार गिरा दूंगा अगर मैंने सरकार गिरा दी, अगर मैंने अतिथि शिक्षकों को नियमित नहीं किया और सरकार गिरा दी। शिवराज जी ने भी कई बार घोषणाएं की कि अतिथि शिक्षकों को नियमित करना चाहिए और बीजेपी की सरकार करेगी। फिर आज जो मंत्री है, शिक्षा मंत्री, उन्होंने कहा कि ये कब्जाधारी लोग हैं और कब्जाधारी मेहमान बन के आए और कब्जा करने लग गए। ये शिक्षकों का, शिक्षा जगत का इस समर्पण का, जिसमें अपने परिवार का जो पालन पोषण है वो वेदनाओं में करते हुए शिक्षा देने वाले परिवारजनों की के का अपमान है।
इतना ही नहीं, दिग्विजय सिंह ने ट्वीट पर आरोप लगाए कि अतिथि शिक्षकों को जब लाठियां मारी गई तब वो सुंदरकांड का पाठ कर रहे थे। इससे पहले बैनर लगाया कि गोली भी मारी जा सकती है। बैनर पर प्रदर्शनकारियों को दंगाई बलवाई लिखा गया। लाठी चार्ज से पहले बिजली बंद कर दी गई, ठीक जलियांवाला बाग की तरह। दिग्विजय के इस पोस्ट के बाद अतिथि शिक्षकों को लेकर अब हाई वोल्टेज सियासत शुरू हो गई है। Bureau report, MP news, Bhopal.